Welcome to my channel. शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे एक पोएम जिसका नाम है Rain On The Roof और ये लिखी है Coates Kinney ने। इनका जन्म हुआ था 24 नवंबर 1826 और इनकी डेथ हुई थी 25 जनवरी 1904 में। Coates Kinney एक लॉयर, पॉलिटिशियन और जर्नलिस्ट रहे। इस पोएम में बताया गया है उस एक्सपीरियंस को जब कभी हमारे घर पर पर बारिश हुई हो और जो बादल हैं आसमान को उन्होंने ढक लिया हो और ये सारी चीज़ें तुम्हें क्या देती हो, एक जॉय या आनंद प्रदान करती हो। और पोएम में इसी एक्सपीरियंस को बताया गया है। तो शुरू करते हैं इस पोएम को line by line. When the humid shadows hover over all the starry spheres. तो यहाँ बोला गया है स्टारी स्पीयर्स मतलब तारों भरा आकाश। तो जब तारों भरे आकाश पर नम्र या आर्द्र, ह्यूमिड को बोला है यहाँ पर नम्र, और शेडोज होवर मतलब ऐसी छाया मंडराती है। And the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. और जो उदास अंधेरा होता है वो धीरे धीरे वर्षा के आंसू के रूप में रोता है। What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed. क्या चीज है जो ब्लिस मतलब आनंदित करती है? एक तो छोटे कक्ष बिस्तर पर तकिए को दबाना and lie listening to the patter of the soft rain overhead. और दूसरी चीज है अपनी छत के ऊपर जो बारिश की पैटर मतलब जो तड़तड़ की आवाज़ होती है, पानी गिरने की आवाज़ होती है, उसको अपने ऊपर सुनना बहुत ज़्यादा आनंदित करता है।
Every tinkle on the shingles has an echo in the heart. Shingles होते हैं जो समुद्र के किनारे गोल छोटे पत्थर होते हैं, वो समुद्र के किनारे जो गोल छोटे पत्थर होते हैं उनकी हर टिंकल मतलब जो टन की आवाज़ होती है वो हमारे हृदय में या हार्ट में इको को या गूंज को उत्पन्न करती है।
And a thousand dreamy fancies into busy being start. और जो हजारों सपने या इमेजिनेशन है वो व्यस्त या बिजी जो अस्तित्व है उसमें स्टार्ट हो जाती है।
And a thousand recollections weave their air threads into woof. Recollections मतलब होता है मेमोरी और वूफ मतलब होता है ताना बाना। तो यहाँ कहा गया है पोइट के द्वारा कि जो हजारों मेमोरीज या स्मृतियाँ होती हैं वो बुनती हैं, वीव करती हैं एयर रूपी थ्रेड्स को, वायु रूपी सूत्रों या धागों का ताना बाना मतलब woof. As I listen to the patter of the rain upon the roof. और ऐसा तब होता है जब मैं छत पर वर्षा की तड़तड़ाहट या आवाज़ को सुनता हूँ।
Now in memory comes my mother. अब मेरी याद में मेरी माँ आती है। As she used in years agone. ठीक वैसे ही जैसे वह बीते वर्षों में आया करती थी।
To regard the darling dreamers ere she left them till the dawn. प्यारे सपने देखने वालों पर उषा काल या सुबह से पहले जाने से जो स्नेह होता है उसे लुटाने के लिए वो आया करती थी।
O
I feel her fond look on me as I list to this refrain. मैं मेरी माँ की प्यार भरी नज़र को खुद पर फील करता हूँ जबकि मैं इस रिपीटेड साउंड या रिफ्रेन को सुनता हूँ। जो बारिश की आवाज़ है उसको जब मैं सुनता हूँ तो मैं मेरी मम्मी की प्यार भरी नज़र को खुद पर फील करता हूँ या उसकी अनुभूति करता हूँ। Which is played upon the shingles by the patter of the rain. Shingles होते हैं गोल छोटे आकार के पत्थर, और ये जो आवाज़ होती है वो किससे निकलती है? जो कि शिंगल्स हैं, गोल छोटे पत्थर हैं, उन पर जब बारिश की बूंदें या वर्षा गिरती है तब ये आवाज़ आती है। तो इस तरीके से इस पोएम में पोइट के द्वारा जो उसका बारिश का एक्सपीरियंस है और जो आनंद है उसको डिस्क्राइब किया है उन्होंने। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thanks for watching my video.